Indian Army woman GD recruitment 2021। तो 2021 में इंडियन आर्मी में लेडीज़ के लिए, वुमन के लिए जो वैकेंसी आई है उसके बारे में आज के वीडियो में हम बात करेंगे। ये है ऑफिशियल नोटिफिकेशन, रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन है ये जो रिलीज़ किया गया है इंडियन आर्मी की तरफ से। तो ऑफिशियल जो जानकारी है वही सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। आगे बढ़ते हैं। डिटेल ऑफ वैकेंसी, तो यहाँ पे वैकेंसी आपको 100 दी हुई है, 100 वैकेंसी है। Soldier general duty women military police ये नाम से। एज लिमिट की बात करें तो साढ़े सत्रह ईयर से लेके इक्कीस साल तक आप इसमें जो है वो एप्लीकेबल बनते हैं, तो इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे डेट भी दिया हुआ है, एक अक्टूबर 2000 से लेके एक अप्रैल 2004 के बीच में आपकी डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। मिनिमम फिजिकल रिक्वायरमेंट, तो मिनिमम फिजिकल रिक्वायरमेंट क्या क्या रहेगा, तो हाइट कितनी होनी चाहिए, 152 सेंटीमीटर्स होनी चाहिए। वेट जो है वो आपका एज और हाइट के हिसाब से होना चाहिए, आपकी जितनी हाइट हो और आपकी जितनी एज हो उसके हिसाब से आपका वेट होना चाहिए। यहाँ पे कोई स्पेसिफाई नहीं किया गया है, हाइट सॉरी हाइट और एज के हिसाब से आपका वेट नापा जाएगा। चेस्ट की बात करें तो चेस्ट कितनी होनी चाहिए वो नहीं बताया हुआ है, लेकिन यहाँ पे जो है वो फाइव सेंटीमीटर चेस्ट आपकी फुलनी चाहिए, तो यहाँ पे ये इतना बताया हुआ है। बात करते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो education qualification, minimum education qualification is matric, tenth या एस एस एल सी और equivalent with 45 marks in aggregate and minimum 33 marks in each subject. तो फोर्टी फाइव परसेंटेज आपको होने चाहिए और हर सब्जेक्ट में थर्टी थ्री मार्क्स से ऊपर होने चाहिए, थर्टी थ्री परसेंटेज से ऊपर होने चाहिए। तो ये इसमें मिनिमम अगर आप क्वालिफिकेशन की बात करें तो टेंथ पास मांगा गया है विथ फोर्टी फाइव परसेंटेज और सब सब्जेक्ट में आपका थर्टी थ्री परसेंटेज होना चाहिए। अब बात करते हैं इसके सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। तो सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, तो आपका फिजिकल फिटनेस टेस्ट लिया जाएगा सबसे पहले, फिर मेडिकल स्टैंडर्ड जो है वो नापा जाएगा, यानी मेडिकल होगा। उसके बाद आपकी एग्ज़ाम होगी, C E E common entrance examination रहेगा। उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाएगा। तो ये प्रोसेस रहेगी सिलेक्शन की, फिजिकल फिटनेस टेस्ट, मेडिकल, फिर सी ई ई और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। और इसका जो इम्पोर्टेंट डेट जो है वो नीचे दिया हुआ है, रजिस्ट्रेशन आप 6 जुलाई 2021 से कर सकते हैं और लास्ट डेट इसका जो है वो 20 जुलाई 2021 है फ़ी सबमिशन सबमिशन का। तो लास्ट डेट याद रखिएगा 20 जुलाई 2021, इससे पहले आपको फॉर्म भर देना है। अब बात करते हैं वेबसाइट की कि आप कहाँ पे इसका जो है वो फॉर्म भर सकते हैं। तो ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पे इंडियन आर्मी का दिया हुआ है, उस पर आपको और जो है वहाँ पे जाके आप फॉर्म भर सकते हैं रजिस्ट्रेशन करके, या तो पहले से रजिस्ट्रेशन किया हुआ है तो डायरेक्ट फॉर्म भर सकते हैं, या फिर रजिस्ट्रेशन करके उसमें फॉर्म आएगा वो आप भर सकते हैं। वेबसाइट है W W dot join Indian army dot N I C dot in. तो ये वेबसाइट पे जाके आप फॉर्म भर सकते हैं। प्लस इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, पूरा ऑफिशियल नोटिफिकेशन आठ दस पेज का है, वो उसका जो PDF है आपको हमारे टेलीग्राम चैनल और WhatsApp ग्रुप पे मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल और WhatsApp ग्रुप की लिंक दी हुई है, वहाँ पे ज्वाइन हो जाएंगे तो इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन मिल जाएगा। प्लस जैसी ही कोई भी जॉब आती रहेगी उन सबका डिटेल वहाँ पे आपको मिलता रहेगा। इस चैनल पे बहुत सारे वीडियो अवेलेबल है, आप देखना चाहते हैं तो चैनल के नाम पे क्लिक करके सारे वीडियो देख सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने सभी दोस्तों को वीडियो शेयर कीजिए और चैनल सब्सक्राइब करना बाकी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे भी आपको ऐसे ही वीडियो मिलते रहे। मिलते हैं नए वीडियो में। Thanks for watching my video.